यह हमारे आर्के एजुकेशन के defense wing के warriors जो physical के training कर रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं यह सबी बच्चे हैं physical training कर रहे हैं जी डी के examination के लिए या चाहे सची सीपी के लिए army के लिए open rally जो आती है army की वो यह कोई भी state police के लिए दिली पुलिस वगरा हो गया जिसका फिजिकल का टेस्ट होता है 1600 मीटर का तो उनकी तैयार यहां चल रही है आप देख सकते हैं यादव सर आप सभी जानते हैं श्री सर को श्री यादव तो काफी माहिर है अपने फिल्ड में और यह गैरंटी लेते हैं इस चीज़ की कि अगर कोई बच्चा डेडिकेशन के साथ इनके साथ जुड़ता है तो कोई भी एक्जाम फिजिकल में नहीं रह सकता फिजिकल की तैयरी की जिम्यदारी इनकी है कोई भी ऐसा एक्जामिनेशन जो जिसमें फिजिकल टेस्ट होता है तो वो गैरंटी के साथ यह पास कराने की जिम्यदारी लेते हैं लेकिन बस बच्चा डेडिकेटेड होना चाहिए पुरे डेडिकेशन के साथ बच्चा इनके साथ जुंदना चाहिए फिजिकल की तैयरी करवाते हैं जी डी का लेक्शेन हो चाहे आर्मी का इग्सामिनेशन हो चाहे स्सी सी पियोगी का हो डेडिक durability का एक्जामिनेशन हो तो यह कहां पे है तो डेडि में मुखरजिनगर के पास ही निरंकारी मैदान है तो वही निरंकारी मैदान, बाइपास के पास, आप देख सकते हैं यहाँ पर, यह सभी बच्चे तैयारी में लगे हुए हैं, एक बार जैहिन जरूर लिख दीजेगा इन बच्चों के लिए, इन बच्चों के लिए एक बार जैहिन जरूर लिख दीजेगा, देख सकते हैं यह ठक चुके हैं लेकिन तैयारी इनके जारी है भगवान इनको काम्याबी दे जल्दी से जल्दी देखें देख सकते हैं आप जारी हिन्ज जरूर लिखेंगा ताकि इन बच्चों को भी थोड़ा सा होसला मिले इन बच्चों काफी अच्छा रखता है जब कोई इनको सपोर्ट करता है वजाइड सी बात है इंडिया के जो फौजी है या फिर जो भी डिफेंस के पर्सनल्स हैं उन्हीं के भरोसे हम रात को चैंसे सोपाते हैं यह उन्हीं की तैयरी कर रहे हैं इंडियन आर्मी हो गया सी पी ओ यानि की समिस्पेक्टर का या इसके अलावा जो भी अधर स्टेट पुलिस के एक्जामिनेशन होते हैं इंक्लोडिंग डेली पुलिस या किसी भी डिफेंस से रिलेटेट जो भी एक्जामिनेशन होता है तो अब आर्क एजुकेशन पर फ पीडी की तैयारी कर रहे थे या अधर एक्जामिनेशन की तैयारी कर रहे थे तो उनका कहना था कि सर हमारे लिए भी तो कुछ सोची यह तो उन्हीं को ध्यान में रखते हुए उनके फिजिकल की तैयारी यहां चालू करवा दी गई है आप देख सकते हैं काफी सारे बच् इसमें जुड़ना चाहता है तो जरूर जुड़े यह मुखरजी नगर के नियरबाई है मुखरजी नगर के पास डैली निरंकारी एक बार जैहिन जरू लिखिएगा सभी बच्चे जैहिन जरू लिखिएगा जो भी देख रहे हैं शाबाश वंदे मातरम के नारे लग रहे हैं इनकलाव जंदाबाद बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां इनकलाब जुन्दावाद के नारे लग रहे हैं भारत-माता की जय नारे लग रहे हैं बच्चों के अंदर होसला आता है इससे आप जानते हो कि जब कोई भी फॉजी बॉर्डर पे होता है और किसी Nokian के लिए जाता है तो उसके इने अंदर जो जोश भरना होता है तो वापस में यही नारे लगाते हैं जैसे भारत माता की जय, इन्कलाब जिंदावाद, वंदे मातरम तो इससे इनके अंदर एक जोश उच्छा भर जाता है जिससे कि इनको एक दुबारा हिम्मत मिलती है, ना ठकने की लगातार काम करने क लगातार अपने प्रयास को सफल बनाने की चलिए तो बस यही चीज़े थी इन बच्चों का होसला आसी बना रहे और कोई भी बच्चा अगर फिजिकल की तयारी के लिए जुड़ना चाहता है तो मुझे कॉंटेक्ट कर सकता है मुझे फेसबुक के थुरू इंस्टागराम के थुरू वाट्सैब के थुरू आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं और इंडरॉल करवा करके इन के साथ अपनी तयारी जारी कर सकते हैं यह सभी बच्चे हैं क्या नाम है आपका? अरजुन जीड़ी के तयारी कर रहे हैं? चलिए यह जल्दी सेलेक्शन आपके जल्दी हो जाए भगवान से यही दूआ है आपके लिए पीछे घुमना जड़ा यह हमारे हमारे लोगों भी लगा हुआ है भूँत बहुत बहुत दन्यवाद आपका यह हमारे स्टुडेंट्स है यह सारा हमारा फिजिकल का डिपार्टमेंट यादवसर के हाथ में है यादवसर ही देखते हैं पूरा फिजिकल का रिटन का पूरा हमारे हाथ में रहता है रिटन की जो भी तैयारी करता है बच्चा चाहे किसी भी कूर्स की हो सारे तैयारी का ज तरीके से भड़ा हुआ है फिर भी बच्चों के अंदर होसला है चलिए फिर बाए बैं जैहिन बंदे मातरम भारत माता की जाए